आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि vacuum circuit breaker की Name plate जो होती है उस पर कौन कौन सी चीज़ें मेंशन होती है उसके बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो फ्रेंड्स, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो, ये एक एबीबी मेक का Circuit breaker है जिसकी ये Name plate है और ये Name plate में जो भी चीज़ें मेंशन की है उसका क्या मीनिंग होता है उसके बारे में चलो समझते हैं। तो गाइस, पहले तो जो ये आता है वो है सीरियल नंबर। तो गाइस, ये जो मैन्युफैक्चरर है वो हर एक Circuit breaker का सीरियल नंबर प्रोवाइड करते हैं और हर एक Circuit breaker का कुछ डिफरेंट डिफरेंट सीरियल नंबर होता है। नेक्स्ट जो चीज़ वो है गाइस प्रोडक्शन ईयर, यानी कि ये जो है वो मैन्युफैक्चरिंग ईयर है, कौन से मैन्युफैक्चरिंग ईयर में, कौन से ईयर में ये Circuit breaker जो है वो मैन्युफैक्चर हुआ है वो इंडिकेट करता है। और गाइस ये जो है वो स्टैंडर्ड है कि ये Circuit breaker को बनाने के टाइम कौन सा स्टैंडर्ड फॉलो किया गया है वो ये स्टैंडर्ड दिखाता है। नेक्स्ट जो चीज़ है वो गाइस ये है वर्जन, मतलब कि हर एक कंपनी, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, या तो एबीबी है, सीमेंस, सीजी, स्नाइडर, कोई भी कंपनी है वो उसका वर्जन देती है, उसका टाइप देती है। क्योंकि गाइस क्या होता है कि over a period of time क्या होता है कि वर्जन है वो अपग्रेड होते रहते हैं, क्योंकि कुछ ना कुछ कमियां मिलती रहती है Circuit breaker में और उसको अपग्रेड किया जाता है। तो क्या है कि उसका वर्जन जो है वो मैन्युफैक्चरर है वो अपग्रेड करते रहते हैं। तो ये जो है वो एक वर्जन ही इंडिकेट करता है जो मैन्युफैक्चरर प्रोवाइड करता है। अब नेक्स्ट चीज़ जो है वो है rated voltage. तो कैसे जो rated voltage जो है वो यहाँ पे दिखा है 6.6 केवी। उसका मतलब ऐसा होता है कि ये जो Circuit breaker है वो अप टू 6.6 केवी voltage को मेक और ब्रेक कर पाएगा विदाउट एनी लाइफ इम्पैक्ट। मतलब कि अगर अप टू 6.6 केवी, 6.6 केवी तब ये जो Circuit breaker है वो ऑपरेशन करेगा, ऑपरेट होगा। और अगर इस अप टू 6.6 केवी ऑपरेट करते हैं हम तो उसकी जो लाइफ स्पान है उसमें कोई इम्पैक्ट नहीं आएगा, उसकी जो Circuit breaker की जो कंडीशन है उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा, Circuit breaker डैमेज नहीं होगा, कुछ भी दिक्कत नहीं आएगा अगर आप अप टू 6.6 केवी इसको ऑपरेट करते हो। इसीलिए इसका जो rated voltage जो दिया गया है वो 6.6 केवी है। इसका मतलब कि आप उसको रेटेड मतलब कि 6.6 केवी तक आप इसको ऑपरेट कर पा कर सकते हो विदाउट एनी डैमेज। नेक्स्ट चीज़ जो है वो है गाइस rated current. तो गाइस rated current जो है वो यहाँ पे मेंशन किया गया है 2000 एम्पियर। तो 2000 एम्पियर इसका मतलब कि गाइस ऐसा होता है कि ये Circuit breaker है उसको आप, उसके कॉन्टेक्ट को आप मेक और ब्रेक कर पाओगे अप टू 2000 एम्पियर तक। अगर आप अप टू 2000 एम्पियर तक इस Circuit breaker को मेक और ब्रेक करते हो तो इसके कॉन्टेक्ट में या तो फिर इसकी ऑपरेशन मैकेनिज्म में या तो फिर हम ऐसा बोल सकते हैं कि Circuit breaker में कोई भी इम्पैक्ट नहीं आएगा, Circuit breaker की लाइफ में कोई भी इम्पैक्ट नहीं आएगा अगर आप अप टू 2000 एम्पियर तक इसको ऑपरेट करवाते हो। तो गाइस ये जो है दोनों रेटेड क्वांटिटी है कि हम रेटेड 6.6 केवी एंड 2000 एम्पियर तक इसको ऑपरेट कर पा सकते हैं। और ये जो frequency है वो 50 हर्ट्ज है, यानी कि ये जो Circuit breaker है उसको डिजाइन किया है 50 हर्ट्ज की सिस्टम के लिए, मतलब कि जहाँ पे frequency 50 हर्ट्ज है वहाँ पे इस Circuit breaker को हम ऑपरेट करवा सकते हो, उसको फंक्शन में ले सकते हो, उस हिसाब से इसको डिजाइन किया गया है।
तो फ्रेंड्स अब चलो बात करते हैं insulation level के बारे में कि ये जो इंसुलेशन में ये दो चीज़ है 20 केवी एंड 60 केवी पीक, वो क्या इंडिकेट करती है। तो गाइस ये जो फर्स्ट वाली चीज़ जो है 20 केवी, उसका मीनिंग ऐसा होता है कि पावर frequency विथस्टैंड voltage. इसका मतलब ऐसा होता है कि ये जो वोल्टेज दिखाता है वो दिखाता है पावर frequency विथस्टैंड voltage, यानी कि गाइस हमारा पावर frequency जो है वो तो 50 हर्ट्ज है और ये जो वोल्टेज है वो है 20 केवी। तो गाइस इस Circuit breaker को अगर इस Circuit breaker पे 50 हर्ट्ज यानी कि 50 हर्ट्ज जो हमारी सिस्टम वोल्टेज है वो 50 हर्ट्ज वाला अगर ओवर वोल्टेज हुआ होगा, होगा 20 केवी तक का, तो ये Circuit breaker में कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो गाइस ये तो आपके माइंड में ऐसा क्वेश्चन आएगा कि ये जो 6.6 केवी है वो क्या है और ये 20 केवी क्या है। तो गाइस ये जो 20 केवी है वो ऐसा है कि काफ़ी बार कैसा होता है कि कुछ प्रॉब्लम, कुछ फॉल्ट है, जैसे कि कुछ फॉल्ट की वजह से जो Circuit breaker पे वोल्टेज है वो राइज हो जाते हैं। जैसे कि ऐसे फॉल्ट है, फेज टू अर्थ फॉल्ट हुआ है, या तो फिर सडन लोड जो है वो रिजेक्ट हुआ है, सडन लोड जो है रिजेक्ट हुआ है, सडनली लोड जो है वो कट हो गया है, उसकी वजह से भी वोल्टेज राइज हो सकते हैं। नेक्स्ट जो है वो गाइस फेरांटी इफेक्ट, मतलब कि फेरांटी इफेक्ट की वजह से भी जो वोल्टेज है उसमें राइज आ गया Circuit breaker के। ये डिजाइन तो 6.6 के के लिए है, बट फॉल्ट की वजह से Circuit breaker के कॉन्टेक्ट पे वोल्टेज जो है वो राइज हो गए। तो क्या आएगा इसकी ये जो वोल्टेज है वो वो बहुत ही स्मॉल टाइम तक ही रहेगा, तो वो वोल्टेज के लिए भी Circuit breaker डिजाइन रहना चाहिए, वो वो वोल्टेज को भी Circuit breaker कुछ टाइम तक तो विस्टैंड कर पाना चाहिए, उसके लिए भी ये Circuit breaker का इंसुलेशन है वो डिजाइन होना चाहिए। तो गाइस ये जो 20 केवी है वो पावर frequency, यानी कि ये जो 50 हर्ट्ज, तो ये सब गाइस फॉल्ट हो गए वो 50 हर्ट्ज पे ही हो गए, हमारे पावर frequency पे ही हो गए। तो गाइस अगर ऐसे कोई फॉल्ट आते हैं और जो वोल्टेज में राइज होता है और वो voltage अप टू 20 केवी अगर राइज होते हैं, तो ये जो Circuit breaker है वो डिजाइन है कि वो वन मिनट तक, वन मिनट तक ये 20 केवी अप टू 20 केवी तक ये फॉल्ट जो हुआ है उसकी वजह से जो ओवर वोल्टेज हुआ है उसको विस्टैंड कर पाएगा, मतलब कि पावर frequency विथस्टैंड voltage इसको बोला जाता है। जिसका मतलब ऐसा होता है कि अगर 20 केवी तक का पावर frequency है, 20 केवी 50 हर्ट्ज का अगर ओवर वोल्टेज हुआ है तो ये Circuit breaker जो है वो वन मिनट तक विस्टैंड कर पाएगा, ऐसा इसका मीनिंग होता है। तो आई होप आप समझ गए कि ये जो 20 केवी है वो पावर frequency विथस्टैंड voltage है। तो गाइस ये जो नेक्स्ट चीज़ जो है वो 60 केवी पीक, उसका मीनिंग गाइस क्या है कि अगर लाइटनिंग हुआ, अगर लाइटनिंग हुआ तो क्या है कि उसकी जो frequency वो 50 हर्ट्ज ऐसा है हम नहीं बोल सकते, वो कुछ भी frequency हो सकती है। तो गाइस अगर लाइटनिंग हुआ तो क्या है कि ये Circuit breaker जो है वो जो लाइटनिंग हुआ उसकी वजह से जो ओवर वोल्टेज प्रोड्यूस हुए हैं उसको भी हैंडल कर पाना चाहिए। तो गाइस अगर इस Circuit breaker पे 60 केवी पर पिक का, 60 केवी पर पिक का अगर पल्स आया, इंपल्स आया, तो क्या है कि ये जो Circuit breaker है वो विथस्टैंड कर लेगा। अगर 60 से अप आया तो Circuit breaker में डैमेज होने के चांसेस है, बट अगर 60 केवी तक का आ गया पिक तो ये Circuit breaker है वो टेस्टेड है, उतना वोल्टेज जो है वो ये हैंडल कर सकती है। तो गाइस ये जो 20 केवी जो है उसका मीनिंग हुआ power frequency withstand voltage, मतलब कि 20 केवी तक का अगर ओवर वोल्टेज हुआ तो वन मिनट तक ये जो Circuit breaker है वो विथस्टैंड कर पाएगा। और ये जो है वो गाइज है लाइटनिंग इम्पल्स विथस्टैंड वोल्टेज, मतलब कि अगर लाइटनिंग इम्पल्स हुआ और 60 केवी तक का वोल्टेज अगर इस Circuit breaker पे आया तो ये हैंडल कर लेगा विदाउट एनी डैमेज, ये इसका मीनिंग होता है। अब गाइस नेक्स्ट चीज़ जो है वो है शॉर्ट सर्किट ब्रेकिंग कैपेसिटी। अब गाइस क्या है कि जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो कि ये जो है वो Circuit breaker का इनकमिंग है, ये जो है वो Circuit breaker का आउटगोइंग है, और ये इन दोनों के बीच में क्या है कि हमारा कॉन्टैक्ट है वो कॉन्टैक्ट कर लिया है, ये जो है वो कॉन्टैक्ट में कॉन्टैक्ट क्लोज कंडीशन में। अब गाइस क्या है कि लोड साइड कहीं पे फॉल्ट होगा, अगर लोड साइड कहीं पे फॉल्ट होगा तो क्या होगा कि ये डिजाइन है तो 2000 एम्पियर के लिए है, बट अगर फॉल्ट होने की वजह से क्या आएगा इसकी very high amount of current flow होगा, और वो हाई अमाउंट ऑफ करंट कुछ भी हो सकता है। तो अगर ये जो Circuit breaker है वो 25 किलो एम्पियर, अगर 25 किलो एम्पियर तक का करंट फ्लो हो रहा है इस Circuit breaker में से, तो क्या है कि इस Circuit breaker जो है वो ओपन, इस Circuit breaker का जो कॉन्टैक्ट है वो ओपन हो जाएगा और विदाउट एनी डैमेज, मतलब कि ये Circuit breaker को ओपन कर देगा अगर 25 किलो एम्पियर तक का करंट जो है वो Circuit breaker में से फ्लो हो रहा है और Circuit breaker के कॉन्टैक्ट में कोई डैमेज नहीं आएगा अगर अप टू 25 किलो एम्पियर तक का करंट ये ब्रेक करती है। तो अगर 25 किलो एम्पियर से ज़्यादा करंट ब्रेक करती है तो उसका कॉन्टैक्ट है वो मे बी डैमेज हो सकता है या उसकी कोई भी ऑपरेशन मैकेनिज्म भी डैमेज हो सकती है, but up to 25 kilo ampere तक का करंट जो है वो Circuit breaker ब्रेक कर पा सकती है। तो ये जो है वो शॉर्ट सर्किट करंट ड्यूरेशन, मतलब कि जैसे अभी हमने इसे देखा कि ये जो है वो इनकमिंग है, ये जो है वो आउटगोइंग है, और ये जो है दोनों के आर वाई और बी तीनों के कॉन्टैक्ट है वो क्लोज है, और 25, 25, 25 किलो एम्पियर करंट इसमें से फ्लो हो रहा है तीनों फेज में से, आप ऐसा समझिए। तो अब क्या होगा कि अगर ये Circuit breaker के कॉन्टैक्ट ओपन नहीं हुए तो क्या है कि अप टू वन सेकंड, मतलब कि एक सेकंड तक अगर ये Circuit breaker के कॉन्टैक्ट ओपन नहीं हुए तो ये विस्टैंड कर लेगा कॉन्टैक्ट, बट अगर एक सेकंड से ज़्यादा हुआ ड्यूरेशन टाइम का तो क्या है कि ये Circuit breaker के कॉन्टैक्ट है वो कहीं पर डैमेज हो जाएगा। तो आपको ये Circuit breaker है वो वन सेकंड से पहले ही आपको ये Circuit breaker है उसको ओपन करवा देना है, अदरवाइज इसके कॉन्टैक्ट है वो डैमेज हो जा सकते हैं। तो ये डिजाइन है कि ओनली वन सेकंड के लिए ही वो 25 किलो एम्पियर करंट है वो उसमें से पास होने देंगे और विदाउट एनी डैमेज वो 25 किलो एम्पियर करंट है वो एक सेकंड वन सेकंड के लिए उसमें से पास होने देंगे, उसके बाद ये जो उसके कॉन्टैक्ट है वो फेल हो सकते हैं। अब इस नेक्स्ट चीज़ जो है वो है शॉर्ट सर्किट मेकिंग कैपेसिटी, मतलब कि अब इस क्या है कि सपोज आप समझिए कि इनकमिंग आउटगोइंग, इनकमिंग और आउटगोइंग कॉन्टैक्ट है और ये जो है वो हमारे कॉन्टैक्ट है आर वाई और बी। अब गाइस सपोज आप समझिए कि ये जो है वो फॉल्ट एग्जिस्ट है अभी और Circuit breaker ओपन कंडीशन में। अब गाइस आपको पता नहीं है कि फॉल्ट एग्जिस्ट है या नहीं है, अब आप Circuit breaker को क्लोज करते हो, जैसे ही Circuit breaker को क्लोज करते हो तो क्या है कि फॉल्ट प्रेजेंट होने की वजह से very high amount of current जो है वो पास होगा इस Circuit breaker में से। तो गाइस ये जो आप फॉल्ट फॉल्ट परसिस्ट है, फॉल्ट अभी भी अवेलेबल है, उस कंडीशन में आप Circuit breaker को मेक कर रहे हो तो उस टाइम पे भी तुरंत तुरंत ही very high amount of current pass होगा और वो जो high amount of current pass होता है उसको हम बोलते हैं, उस टाइम पे जब हम Circuit breaker को क्लोज करते हैं उसको बोलते हैं मेकिंग करंट कैपेसिटी, तो ये यहाँ पे शॉर्ट सर्किट मेकिंग कैपेसिटी जो लिखा है वो, तो guys up to 6.6 kilo ampere, up to 62.5 kilo ampere, up to 62.5 kilo ampere तक का अगर करंट फ्लो हो रहा है तो ये Circuit breaker मेक कर पाएगा, और अगर उससे ज़्यादा है तो ये Circuit breaker है वो डैमेज हो जाएगा। और गाइस नेक्स्ट चीज़ जो है वो ऑपरेटिंग सीक्वेंस। वैसे ऑपरेटिंग सीक्वेंस भी एक बहुत बड़ा टॉपिक है और इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है, तो आप यहाँ पे आई बटन पे जाके वो वीडियो क्लिक करके देख सकते हो। बट मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो है वो ऑपरेटिंग सीक्वेंस दिखा रहा है कि आप Circuit breaker को कैसे ओपन और क्लोज करवा सकते हो ऑटो रिक्लोजिंग सिस्टम में। अब गाइस ये जो नेक्स्ट चीज़ है वो है क्लोजिंग कॉइल सप्लाई, मतलब कि इसकी जो क्लोजिंग कॉइल सप्लाई है वो उसको, अ, उसके अंदर की कॉइल है वो वन टेन वोल्ट डीसी के लिए डिजाइन है, ओपनिंग कॉइल भी है वो भी one, one one ten DC volt के लिए डिजाइन है, एडिशनल ट्रिपिंग कॉइल, इसमें दो ट्रिपिंग कॉइल है, दूसरी ट्रिपिंग कॉइल है वो कोई एक सौ दस voltage DC one one ten volt DC के लिए ही डिजाइन है। अब जो स्प्रिंग चार्जिंग मोटर है वो टू थर्टी वोल्ट एसी के लिए डिजाइन है, तो आपको इसको जो कंट्रोलिंग वोल्टेज देना है वो इस हिसाब से देना है। अब नेक्स्ट चीज़ जो है वो गाइस यहाँ पे आप देख रहे हो कि मास यानी कि इसका वेट जो है वो अराउंड वन नाइन्टी के जी है और ये जो है वो मैनुअल का नंबर दिया गया है और जैसे कि मेड बाई ए बी बी हो तो यहाँ पे दिख ही रहा है। तो आई होप आप समझ गए कि ए टू जेड चीज़ मैंने यहाँ पे कवर कर ली है Name plate के बारे में वीसीबी के। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो नीचे आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, I will try my best to answer you.